नमस्कार, मैं doctor Mitesh Dave, consultant pulmonologist, Narayana multi speciality hospital Ahmedabad से बोल रहा हूँ। आज हम लोग बात करेंगे bronchoscopy के बारे में। bronchoscopy क्या होती है, क्यों की जाती है और किस तरह होती है। That is what is bronchoscopy, how is it done and why is it done. तो सबसे पहले what is bronchoscopy. जैसे एंडोस्कोपी के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, कोई भी एंडोस्कोप जब पेट की नली में डाला जाता है तो उसको एंडोस्कोपी बोलते हैं। वैसे ही जब एक एंडोस्कोप ब्रोंकस यानी कि सांस नली में डाला जाता है तो उसे bronchoscopy बोलते हैं और जो एंडोस्कोप होता है उसे ब्रोंकोस्कोप बोला जाता है। ब्रोंकोस्कोप यूजुअली दो तरीके के होते हैं, फ्लेक्सिबल और रिजिड। अब ये तो था, ये एक डे केयर प्रोसीजर होता है। ये तो था कि भाई what is bronchoscopy. Now the question is why is it done, bronchoscopy क्यों की जाती है। बेसिकली bronchoscopy के अंदर दो खास इंडिकेशंस होते हैं जो जब हम लोग डॉक्टर्स प्रिस्क्राइब करते हैं। एक होते हैं इन्फेक्शियस इंडिकेशंस, कोई इन्फेक्शियस डिसीज रूल आउट करने के लिए। दूसरे होते हैं non infectious indications. Infectious indications की बात करें तो इंडिया के अंदर सबसे कॉमन इंडिकेशन है कफ खींचना, जिसको हम हमारी भाषा में बाल बोलते हैं, ब्रोंकियो एल्वियोलर लवाज। यानी कि कोई भी इन्फेक्शन जब हमको सस्पेक्टेड होता है और पेशेंट को कफ नहीं निकलता होता तो वो सैंपल लेने के लिए हम लोग ब्रोंकोस्कोप ब्रोंकस में डाल के bronchoscopy के द्वारा कफ खींचते हैं, जिसको बाल बोलते हैं। ये इन्फेक्शन किसी भी तरीके के हो सकते हैं। सबसे कॉमन इंडिया में है टीबी, ट्यूबरक्लोसिस। उसके अलावा के जो इंडिकेशंस होते हैं वो कोई बैक्टीरियल न्यूमोनिया है, फंगल न्यूमोनिया है, कोई कई बार वायरल न्यूमोनिया में भी दूसरे सेकेंडरी इन्फेक्शंस रूल आउट करने के लिए bronchoscopy की जाती है। इन्फेक्शंस इन्फेक्शियस कारण के अलावा दूसरा जो मोस्ट कॉमन रीज़न होता है वो है नॉन इन्फेक्शियस कारण। उसके अंदर फॉरेन बॉडी यानी कि कोई चीज़ अगर आपकी सांस नली में जाके अटक गई है, जैसे कि बच्चों में पीनट्स अटक जाना बहुत कॉमन कारण होता है, कोई डेंटल प्रोसीजर करवाया हो उस वक्त कोई डेंटल पिन जाके अगर सांस नली में अटक गई हो, तो ऐसे कोई भी फॉरेन बॉडी यानी कि बाहर की चीज़ जब सांस नली में जाके अटक जाती है तो उसको निकालने के लिए bronchoscopy की जाती है। उसके अलावा के दूसरे नॉन इन्फेक्शियस कारण के अंदर कैंसर, यानी कि अगर सिटी स्कैन में आपके डॉक्टर को कोई गांठ दिख रही है और उस गांठ को प्रूव करना है कि भाई कैंसर की है या नॉन कैंसरस है, तो बायोप्सी लेने के लिए bronchoscopy की जाती है। उसके अलावा के नॉन इन्फेक्शियस कारण के अंदर कई दूसरे प्रोसीजर्स या दूसरे डिसीज होते हैं जिसको प्रूव करने के लिए ब्रोंकोस्कोप डाल के हम लोग बायोप्सी लेते हैं, जैसे कि interstitial lung disease, ILD, hypersensitivity pneumonitis, sarcoidosis या कई और नॉन इन्फेक्शियस कारण। तो ये बेसिकली डॉक्टर डिसाइड करता है कि इसमें से कौन से कारण के लिए bronchoscopy करनी है। लेकिन पेशेंट के ऐसे कौन से सिम्टम्स हैं जिसके ऊपर से उसको डॉक्टर के पास जाना चाहिए, जिसके ऊपर वो पेशेंट का bronchoscopy करना कि नहीं डिसाइड करता है। उसमें से सबसे कॉमन कारण है मुंह से खून गिरना, हीमोप्टाइसिस। अगर खून गिर रहा हो तो उसका कारण ढूंढने के लिए bronchoscopy की जाती है। पेशेंट को कंटिन्यूअस कफ रहना, ऐसा कफ जो नॉर्मली मिट ना रहा हो दवाइयों से या और, और कोई कारण ना मिल रहा हो, तो एक क्रॉनिक कफ एक दूसरा इंडिकेशन है जिसके अंदर bronchoscopy हो सकती है। तीसरा, अगर पेशेंट को पता है कि मैंने कोई फॉरेन बॉडी निगल ली है, जैसे कि अगर वो कुछ खा रहा था और उस वक्त खांसी आ गई और उसके बाद वो खांसी मिट नहीं रही है, कोई चने खाना या पीनट्स खाना, तो उसके अंदर भी पेशेंट को डॉक्टर के पास जाना चाहिए। तो this was about कि why is it done. Now we will move on to how is it done, कि bronchoscopy की कैसे जाती है। bronchoscopy बेसिकली एक डे केयर प्रोसीजर है, यानी कि पेशेंट सुबह हॉस्पिटल में आता है और चार से पाँच घंटे या छः घंटे के अंदर पेशेंट ऑब्जर्वेशन में हॉस्पिटल में ही रहता है और पाँच छः घंटे के बाद डिस्चार्ज हो जाता है। इसके लिए पूरा दिन एडमिट रहने की ज़रूरत नहीं है। डे केयर प्रोसीजर के अंदर पेशेंट को क्या कह के हम लोग bronchoscopy के लिए बुलाते हैं, मतलब पेशेंट के साइड से क्या क्या तैयारी होनी चाहिए। पहली चीज़ तो पेशेंट चार घंटा कम से कम भूखा पेट होना चाहिए। दूसरी चीज़, हम लोग कुछ बेसिक इन्वेस्टिगेशंस होते हैं जो पेशेंट को प्रिस्क्राइब करके देते हैं, जो ऑलरेडी वो करवा के आता है या तो फिर हॉस्पिटल में एडमिट होने के बाद भी कर सकते हैं। और अभी मोस्ट रिसेंटली एक बहुत इंपॉर्टेंट इंडिकेशन और ऐड हो गया है, कोविड नाइन्टीन RT-PCR। कोई भी bronchoscopy के पहले हम लोग हमेशा कोविड नाइन्टीन RT-PCR check करते हैं। ये थी पेशेंट के साइड से तैयारी। अब हॉस्पिटल में अगर पेशेंट आता है तो आगे क्या प्रोसीजर होता है। बेसिकली एक सिंपल एल्गोरिदम है। Bronchoscopy around thirty minutes to one hour लेता है, डिपेंडिंग ऑन हम लोग क्या करना चाहते हैं। तो प्रोसीजर के दो घंटे पहले और दो घंटे बाद इतना टाइम पेशेंट ऑब्जर्वेशन में रहता है। जब प्री प्रोसीजर टाइम हो, bronchoscopy के पहले वाला टाइम, उसके अंदर पेशेंट के लिए हम लोग प्री स्कोपी नेबुलाइजेशन या कुछ दवाइयाँ होती हैं जो स्कोपी के दौरान पेशेंट को तैयार करने के लिए ज़रूरी है। आपके अपर एयरवेज, जहाँ से नाक से फेफड़ों तक जो दूरबीन जाएगा, वो एयरवेज को एनेस्थेटाइज करने के लिए लोकल एनेस्थीसिया, उसका नेबुलाइजेशन और अन्य कुछ सिडेशन, प्री स्कोपी सिडेशन वो एडमिनिस्टर करते हैं। कुछ जो हमको एक्सरेज और बेसिक इन्वेस्टिगेशन ज़रूरी लगती है वो हम लोग प्री प्रोसीजर करवाते हैं।
ये तैयारी होने के बाद पेशेंट स्कोपी के लिए जब फिट लगता है तो उसको bronchoscopy स्वीट में लिया जाता है। Bronchoscopy स्वीट में एक बार सब तैयारी जब ऑलरेडी हो चुकी हो तो अप्रॉक्सीमेटली 30 मिनट्स टू 1 आवर का प्रोसीजर रहता है, डिपेंडिंग कि हम लोग क्या करना चाहते हैं। और एक बार bronchoscopy ख़त्म हो गई, उसके बाद दो घंटे के लिए पेशेंट को ऑब्जर्वेशन के लिए हम लोग रिकवरी रूम में रखते हैं। अगर पेशेंट फिट रहे, उसको और कोई दिक्कत ना हो, तो मे बी फिफ्थ आवर या सिक्स्थ आवर पे पेशेंट को डिस्चार्ज मिल जाता है। तो ये थी bronchoscopy के बारे में बेसिक डिस्कशन कि what is bronchoscopy, why is it done and how is it done. आगे की डिटेल डिस्कशन हम नेक्स्ट वीडियोस में एक बाय एक लेते रहेंगे कि बायोप्सी कैसे होती है, बाल कैसे होता है, फॉरेन बॉडी रिमूवल कैसे होता है और कुछ इंटरेस्टिंग केसेस जो हमारे हमने किए हुए हैं उसके बारे में भी मैं शेयर करूंगा। Thank you.